दोस्तों कि आप जानते हो कि अगर आप लगतार कुछ दिन दो बोटल या इससे ज़्यादा स्टिंग एनरजी ड्रिंक को पी योगे तो आपकी मौत भी हो सकती है और तो और इसके अंदर इतनी मातरा में शुगर होती है कि आप जल्दी ही डाइबेटीस के शिकार हो सकते हैं एनरजी ड्रिंक का ज़्यादातर इस्तमाल कई लोग देर रात तक जागने के लिए और या फिर काम करने के लिए करते हैं आपको बता दें कि रेड बुल या फिर स्टिंग एक ऐसी एनरजी ड्रिंक है जिनने अगर आप लगातार तीन-चार दिन पी लोगे तो चोथे दिन आपका अपने आप मन करने लगेगा कि आप एक एनरजी ड्रिंक को पी लें ये आपकी डेली लाइफ का हिस्सा बनने में बिल्कुल भी समय नहीं लगाती आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फेक्टरियों में स्टिंग और मेंटोस ये सब कैसे बनाये जाते हैं बस आप वीडियो के लास तक हमारे साथ बने रहिए तो चलिए वीडियो को शुरूर करते हैं नमबर एक दोस्तों स्टिंग को पेप्सी को कमपनी के दुबारा बनाया जाता है सन 2002 में स्टिंग को लॉंच किया गया था जो आज सबसे ज़्यादा पी जाने वाली एनरजी ड्रिंक्स में से एक है तो चलिए जानते हैं कि इसमें ऐसा क्या है जो ज़्यादा तर लोग इसके पीने के दिवाने हैं दोस्तों फेक्टरी में सबसे पहले स्टिंग के मेन इंग्रिडियन यानि की पानी को कार्बोनेट किया जाता है मतलब की पानी में कार्बन डायोकसाइड को इंजेक्ट किया जाता है जो की स्टिंग में बुलबुलों के रूप में दिखाई देती है दोस्तों जैसे ही पानी अच्छे से कार्बोनेट हो जाता है तो इसमें शूगर और कैफेन को मिलाया जाता है आपको बता दें कि एक कैन में करीब 35-40 गराम चीनी मिलाई जाती है और एक हेल्दी इंसान को एक दिन में 40 गराम से जाला चीनी नहीं खानी चाहिए अब इसके अलावा इसमें सिट्रिक एसिड, सोडियम सिट्रेट और बहुत सी चीजों को मिलाया जाता है दोस्तों इसमें ऐसी खास चीजें पाई जाती हैं जो कि लोगों को बार-बार पीने के लिए मजबूर करती हैं और वो चीजें हैं टोरीन और विटमिन B3 जिससे इंसानों के अंदर उत्तेजना पैदा होती है और ये सभी चीजें ड्रक से भी ज़्यादा खतरनाक होती है और यही वज़ा है कि लोग इसको किसी नशे की तरह छोड़ नहीं पाते अब दोस्तों सभी चीजों को एड़ करने के बाद स्टिंग को कलर्स देने के लिए इसमें आर्टिफिशल कलर्स भी मिलाए जाते हैं और ये सब प्रसेस के खतम होते ही स्टिंग का लिकविड बनकर त्यार हो जाता है अब इस लिकविड को पैकजिंग लाइन में भेज़ा जाता है और वहाँ पर पहले तो मशीनों की मदद से बोटल्स को बनाया जाता है और उनको शेप दी जाती है अब आटोमेटिक मशीन की मदद से बोटल्स के अंदर स्टिंग के लिकविड को भरा जाता है और इसके बाद बोटल के उपर स्टिंग के लेबल वगेरा लगा दिये जाते हैं और अब जाकर आपकी स्टिंग आप तक पहुंचने के लिए तियार है दोस्तों आपको बता दें कि इसमें कैफेन और सुगर की मातरा बहुत होती है जो आपको नीद नहीं आने देगी जिससे आपका शरीर दूसरी बिमारियों से लड़ने के योग नहीं रहेगा और छोटा सा वायरस भी आपकी मौत का कारण बन सकता है अब आए दोस्तों जानते हैं कि फेक्टरी में मेंटोस कैसे बनती है दोस्तों फेक्टरी में सबसे पहले मेंटोस में निम्बू वाला फलेवर लाने के लिए शुगर फ्री स्वीटनर, मेगनेशियम स्टीरोइड और लाइम ओल का इस्तमाल किया जाता है अब सबसे पहले प्रोसेस में इस समगरी को एक बड़े से मिक्स्चर में डाला जाता है जो हरी चीज आप इसमें देख रहे हो वो कोला और लाइम का मिश्रन है और फिर इसको अच्छे से बाहर से बंद करके इसको लगतार 45 मिनट तक घुमाया जाता है इस पूरे प्रोसेस के बाद इसमें कुछ कलर्स एड किये जाते हैं दोस्तों इसमें मिलाए जाने वाले सभी कलर्स एडिबल होते हैं यानि कि आप इसे खा भी सकते हो अब इसके बाद इनको मिक्स्चर में लगी नोजल से बाहर एक ड्रम में निकाला जाता है और जब वो drum पूरी तरह फुल हो जाता है तो उसे दूसरी machine में डाला जाता है दोस्तों इस process में सबसे पहले pressing machine में powder को डाला जाता है जिस से दवाईयों की tablets भी बनाई जाती है दोस्तों ये machine इतना fast काम करती है कि ये एक minute में 18,000 गोलियां बना सकती है ये मशीन बस पाउडर को होल में इंजेक्ट करती है जिसको कमपरेशन कहा जाता है और इसके बाद इनको दूसरे सिलेंडर में डाला जाता है जिसमें जादा पाउडर को साइड में निकाल लिया जाता है और बाद में इन गोलियों को पैकजिंग के लिए भेज दिया जाता ह तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो वैसे आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें